Welcome back to my channel. ये न्यूबॉर्न एसेंशियल सीरीज़ के इस थर्ड पार्ट में आज हम बात करने वाले हैं grooming और बाथिंग एसेंशियल के बारे में। आई होप फ़र्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट क्लोथिंग एसेंशियल और डायपरिंग एसेंशियल आपने देखा है और आपको मेरे वीडियोस पसंद आए हैं। सो, इस बाथिंग एसेंशियल में सबसे पहले बात करते हैं बाथर्स या बाथ टब के बारे में। आप देख रहे हो ये जो बाथर है वो लव लैब कंपनी का है और ये मैंने फ़र्स्ट क्राई पे से ऑनलाइन ऑर्डर किया है। ये जो दूसरा वाला बाथ टब है वो समर कंपनी का है। अभी नहलाने से पहले सबसे पहले हमें ज़रूरत पड़ने वाली है massage oil की। तो ये जो massage oil है उसके बारे में डिटेल वीडियो ऑलरेडी मैंने बनाया है तो उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रख दूँगी। अभी बात आती है नहलाने की तो हमें कंफ्यूजन होता है कि baby को हम ये बेबी वॉश से नहलाए या फिर सोप से नहलाए। आप किसी भी चीज़ का यूज़ कर सकते हो, पर मेरी एक पर्सनल एडवाइस है, मुझे सोप से ज़्यादा बेबी वॉश इसलिए पसंद है क्योंकि इसमें हाइजीन मेंटेन रहती है। खुला हुआ सोप हम बारी बारी टच करते हैं और फिर उससे बच्चों को नहलाते हैं। अगर उसका बॉक्स खुला रह गया या जिसमें हमने रखा है उसको, उसका जो सोप होल्डर है वो ओपन है तो डस्ट अट्रैक्ट करेगा। और इसको हम जब तक सोप ख़त्म नहीं होता तब तक कितनी बार हमारा हाथ उसको टच करेगा और इस वजह से हाइजीन इतनी मेंटेन नहीं रहती। तो हाइजीन की वजह से मुझे सोप से ज़्यादा ये बेबी वॉश ज़्यादा पसंद है। नेक्स्ट चीज़ आती है बेबी लोशन के बारे में। तो या तो आप ये बेबी लोशन यूज़ कर सकते हो या बेबी का बॉडी मिल्क आता है वो यूज़ कर सकते हो। आप कोई भी चीज़ यूज़ कर सकते हो, पर बेबी लोशन लगाना बहुत ज़रूरी है। इसमें एक और एडवाइस मेरी, बेबी को नहलाने के बाद आप एकदम से रब करके टॉवेल मत कीजिए उस पर, पैट ड्राई कीजिए, थोड़ा मॉइस्चर बॉडी पे जब हो, थोड़ा बेबी गीला हो तब ये बेबी लोशन लगाइए। तो जब बेबी गीला रहता है, बॉडी पे जब थोड़ा वाटर वाला पोर्शन होता है तो ये स्किन में बहुत बढ़िया पेनिट्रेट करते हैं बेबी लोशन। तो बेबी लोशन एकदम से स्किन ड्राई करके आप मत लगाइए। और एक चीज़ है baby shampoo. Baby shampoo clinically tested होना चाहिए, टीयर्स बेबी को नहीं निकलने चाहिए। और आप कोई सा भी बेबी शैम्पू यूज़ कर सकते हो अच्छी कंपनी वाला। उसमें भी अगर आप चाहते हो कि ये जो सारे प्रोडक्ट्स हैं उस पर किसी पे भी आपको रिव्यू वीडियो चाहिए और किसी का रिव्यू जानना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मेरी सबसे फेवरेट वाली बात, अगर आपने face cream का मेरा वीडियो देखा है, अगर नहीं देखा है तो इसकी भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रख दूंगी। मेरी मोस्ट फेवरेट है ये sebamed की फेशियल क्रीम। सारी चीज़ों में आपने नोटिस किया होगा, मैंने बोला कोई सा भी यूज़ कर लो, आप देख लो आपके हिसाब से कौन सा बेटर है बेबी के लिए, पर face cream में मैं बोलूँगी ये sebamed की face cream ही आप बाय कीजिए। और face cream के वीडियो की लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रख दूंगी।
नेक्स्ट बात है बेबी पाउडर के बारे में। ये तो मैंने जो जो बेबी पाउडर परचेज़ किए हैं सारे दिखाने के लिए आपको यहाँ पे रखे हैं, सारे ही बहुत बढ़िया है, आप कोई सा भी बेबी पाउडर यूज़ कर सकते हो। और बात करते हैं बेबी के टॉवेल्स के बारे में। तो ये बहुत स्मूथ साइज़ का मटेरियल है, बहुत क्यूट सी इसकी कैप है। ये जो टॉवेल है ये वाला और ये जो कॉटन का आप देख रहे हो, दोनों में क्यूट सी कैप है। ये दोनों मैंने फ़र्स्ट क्राई पे से परचेज़ किए हैं। और ये जो बीच में टॉवेल है ये मैंने लोकल शॉप से परचेज़ किया था। ये भी मेरा बहुत फेवरेट है, आप देख सकते हो, बहुत स्मूथ मटेरियल है इसका, प्योर कॉटन का है। ये इसमें कैप नहीं है, पर ये चार टॉवेल है मेरे पास और मुझे बेबी के लिए ये वाला सबसे ज़्यादा पसंद है, पर ये मैंने लोकल शॉप से परचेज़ किया है। अभी BATHING एसेंशियल हमारा कवर हो चुका है। अभी बात करते हैं GOROOMING के बारे में। तो नेल क्लिपर्स, ये सारे नेल क्लिपर्स हैं। ये उसका नेल का पूरा सेट है, आप देख सकते हो। ये उसको नेल कट करने के बाद ट्रिम करने के लिए अलग-अलग फील वाले ये है, जिससे उसके नेल कट करने के बाद हम उसकी सरफेस को इवन बना सकते हैं। बच्चों के नेल क्लिपर्स में मेन है कि ग्रिप रहना चाहिए। आप देख सकते हो इसमें यहाँ पे ये ग्रिप वाला बना हुआ है। ये मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है ये वाला नेल क्लिपर, क्योंकि यहाँ पे ग्रिप रहता है। अगर बच्चा हम नेल कट कर रहे हो और हाथ हिला देता है तो हमारी ग्रिप मिस नहीं होती है। ये आप देख रहे हो ये लिटल का सेट है, लिटल्स कंपनी का। ये आपको अमेज़ॉन पे से ऑनलाइन मिल जाएगा, लोकल मेडिकल शॉप से भी मिल जाएगा। इसमें भी ये ग्रिप के लिए बहुत बढ़िया दिया गया है। तो बच्चे का नेल कट करते टाइम यहाँ पे हमारी उंगली रहती है तो उससे ग्रिप बढ़िया रहती है। सबसे ज़्यादा पसंद है मुझे इससे नेल कट करने। जब भी मैं बेबी के नेल कट करती हूँ तब इससे या इससे कट करती हूँ। आप नोटिस करोगे कि आपको भी नेल क्लिपर से ज़्यादा ये जो कैंची आती है, ये जो सीजर्स आती है, उसमें बड़ा मज़ा आने वाला है। तो आप अगर बेबी के नेल कट करने के बारे में सोच रहे हो तो आप ऐसा सेट खरीदिए। मैंने ऑनलाइन देखा था, बेबी हग कंपनी का भी आता है, लिटल्स का भी आता है, और मैंने ये परचेज़ किया था। आप ये वाला परचेज़ कीजिए, बहुत बढ़िया रहता है। ये जो मेरा सेट है उसमें भी आप देख सकते हो ये कैंची है और ये नेल क्लिपर है। तो ये भी सेट है, ये पूरा एक GOROOMING का सेट है। ये मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया है नेल क्लिपर्स का। ये है बच्चे को नहलाने के बाद अगर हमें नोज़ क्लीन करना है तो ये जो है वो meemee कंपनी का है और ये जो है hyrasense का है। इसमें पूरा किट है। इसका मैंने डिटेल वीडियो रखा है मेरे साइट पे कि बच्चों का नाक साफ कैसे करें। अगर आपको वो भी देखना है तो उसकी भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रख दूंगी।
ये बेबी का कॉम है। कॉम में एक चीज़ है कि यहाँ से हमारे कॉम जैसा नहीं होना चाहिए। ये जो है, ये स्मूथ सरफेस बनी हुई है। तो बेबी को जब भी हम उसके हेयर सेट करते हैं तो ये छुपता नहीं है। तो मेन चीज़ ये ध्यान में रखिए, हमारे कॉम से हम बेबी के हेयर को नहीं बना सकते। उसके लिए ये डिफरेंट कॉम आता है और ये जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी का है। अभी बात आती है कान साफ़ करने की। लेना लेने के बाद आपको कान साफ़ करने पड़ेंगे। हमारे ईयरबड्स अगर बेबी में यूज़ करेंगे तो क्या होगा? अगर बेबी हिल जाता है फोर्स के साथ तो कान में चला जाएगा और उसका जो पर्दा आता है वहाँ तक पहुँच गया तो कान में नुकसान कर सकता है। ये स्पेशली बच्चों के लिए बनाए गए हैं। इसमें आप देख सकते हो, इतना सा पोर्शन है जो कान में जाएगा, अगर बच्चा हिल भी जाता है और ऐसे हो जाता है तो इस पोर्शन की वजह से पूरा ये जो है ईयरबड वो कान में नहीं चला जाएगा। तो बच्चों के ये जो स्पेसिफिक आते हैं, आप यही परचेस कीजिए और इससे ही बेबी के कान साफ़ करिए। हमारे लिए यूज़ होने वाले ईयरबड्स प्लीज़ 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 बच्चों में अप्लाई मत कीजिएगा फॉर सेफ्टी रीजन। ये बेबी हग कंपनी के हैं, बेबी हग के है ये ईयरबड और ये मैंने फ़र्स्ट क्राई से ऑनलाइन परचेस किए हैं। ओके फ्रेंड्स तो ये ख़त्म होता है हमारा GOOMING वीडियो। आपको किसी भी प्रोडक्ट का सेपरेट वीडियो चाहिए रिव्यू के बारे में तो मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। और अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो please friend subscribe to my channel और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you so much.